एकलव्य विद्या संकुल।
तो अगले वीडियो में आपने कुछ प्रश्नोत्तर समझे। अब इस वीडियो में हम स्वाध्याय के कुछ कुछ प्रश्नोत्तर समझेंगे। तो आइए, प्रश्नों के उत्तर लिखिए। तो इसमें हमें प्रश्नों के उत्तर लिखने हैं तो बाल दोस्तों आप ध्यान से सुनना। पहला है, फूलों से हमें क्या सीख मिलती है? तो इसका उत्तर है, फूलों से हमें यह सीख मिलती है कि हमें हमेशा हंसता रहना चाहिए और कोई भी कठिन परिस्थिति हो तो उसे हमें हंसकर सहना चाहिए। उसके बाद दूसरा प्रश्न है, सूरज की किरणें क्या करती है? तो इसका उत्तर है, सूरज की किरणें है वो अंधकार को दूर भगाकर सारे जग को चमकाती है। तीसरा प्रश्न, दीपक जग को कैसे रोशन करता है? तो इसका उत्तर है, दीपक जग को हमेशा अपना अंतर जलाकर रोशन करता है। चौथा प्रश्न है, धरती को स्वच्छ और सुंदर बनाने के लिए आप क्या करेंगे? तो इसका उत्तर है, धरती को स्वच्छ और सुंदर बनाने के लिए हम अच्छे इंसान बनकर अच्छे सच्चे काम कर कर धरती को स्वच्छ और सुंदर बनाएँगे। पांचवा प्रश्न है, जग में नाम कमाने के लिए हमें क्या करना चाहिए? तो इसका उत्तर है, जग जग में नाम बनाने के लिए हमें अच्छा इंसान बनना चाहिए। उसके बाद के प्रश्नोत्तर है, समान प्रास वाले शब्द पढ़िए और बोलिए। तो बाल दोस्तों, इसमें जो शब्द दिए हैं वो समान प्रास वाले हैं और इनको पढ़कर बोलना है। तो आइए पहला देखते हैं। मानवीय, मानवता, महानता, सज्जनता और समानता। उसके बाद है लंबाई, चौड़ाई, गहराई, पढ़ाई, लिखाई। उसके बाद है चाचा, दादा, नाना, मामा, बेटा। तो बाल दोस्तों, हम एक बार फिर बोलेंगे।
मानवीय, मानवता, महानता, सज्जनता, समानता। उसके बाद है लंबाई, चौड़ाई, गहराई, पढ़ाई, लिखाई। उसके बाद है चाचा, दादा, नाना, मामा, बेटा। तो बाल दोस्तों, आप भी कुछ समान प्रास वाले शब्द ढूंढकर ऐसे पढ़ सकते हैं। हाँ तो बाल दोस्तों, बाकी का प्रश्न, निम्नलिखित शब्दों का वचन परिवर्तन करके वाक्य में प्रयोग कीजिए। तो बाल दोस्तों, वचन परिवर्तन करना मतलब क्या? तो वचन परिवर्तन यानी जो वचन के दो प्रकार है, एक वचन और बहुवचन। तो इसमें एक वचन का बहुवचन करना है और बहुवचन होते हैं उसका एक वचन करना है। तो आइए हम पहले यहाँ पे जो उदाहरण दिए हैं वो उदाहरण समझते हैं और दूसरे जो शब्द है उसके वचन परिवर्तन करते हैं। तो इसमें उदाहरण है लड़का। तो लड़का एक एक वचन शब्द है और लड़के बहुवचन शब्द है और लड़का का बहुवचन दिया है। और अब हम उसके जो वाक्य दिए हैं वो पढ़ते हैं। पाठशाला में सभी लड़के प्रार्थना में नियमित है। तो बच्चों, यहाँ पे जो दूसरे ये दिए गए हैं शब्द, इनके भी हम वचन परिवर्तन करते हैं और वाक्य बनाते हैं। पहला है पंखा। तो पंखा एक एक वचन शब्द है, तो इसका बहुवचन होगा पंखे। पंखा का होगा पंखे। तो इसका हम वाक्य बनाते हैं, इस रूम में तो कई सारे पंखे रखे हैं। उसके बाद है आँख। दूसरा है आँख। तो आँख एक एक वचन शब्द है, उसका बहुवचन होगा आंखें। तो इसका वाक्य होगा, मुझे मुझे मेरी बहन की आंखें बहुत पसंद है। उसके बाद तीसरा है किताब। तो किताब एक एक वचन शब्द है, उसका बहुवचन होगा किताबें। किताब का होगा किताबें। तो इसका वाक्य हम बनाते हैं, मैं अपनी किताबें संभाल कर रखता हूँ। उसके बाद चौथा है पौधा।
तो पौधा एक एकवचन शब्द है, उसका बहुवचन होगा पौधे। तो इसका वाक्य हम बनाएँगे, मैंने अपने बगीचे में कई सारे नए पौधे लगाए हैं। उसके बाद है पांचवा पांचवा है पेंसिल। पेंसिल एक एकवचन शब्द है और उसका बहुवचन होगा पेंसिले। तो इसका वाक्य होगा, मेरे कंपास बॉक्स में कई सारी पेंसिलें हैं। हाँ तो बच्चों, आप इस तरह दूसरे भी शब्द ढूंढकर उसके वचन परिवर्तन करके वाक्य बना सकते हैं। अगला प्रश्न, काव्य पंक्तियों को पढ़कर उनका भावार्थ लिखिए। तो बाल दोस्तों, यहाँ पे जो ये काव्य पंक्तियाँ दी गई है उसका हमें भावार्थ लिखना है। भावार्थ यानी कि उसमें से जो भाव है हमें कुछ सिखाने का, उसका अर्थ हमें लिखना है। दीपक को देखो कैसे यह हरदम जलता रहता है। तो कविता में कहा है कि आप दीपक को यानी कि दिए को देखो, वो कैसे हरदम यानी कि हमेशा जलता रहता है। अपना अंतर जला जलाकर रोशन जग को करता है। अपना अंतर, अंतर यानी कि अपना जो हृदय है, अपना दिल है, उसे वो जलाकर सारे जग को यानी कि विश्व को वो रोशनी देता है। आओ हम भी इंसान बनकर जग में अपना नाम कमाए। तो कविता में कहा है कि आइए हम भी इंसान बनकर, इंसान यानी कि मानव बनकर जग में अपना नाम कमाए, सारे विश्व में अपना नाम जो है वो आगे बढ़ाए। अच्छे सच्चे काम करे और सारी धरती को महकाए। अच्छे और सच्चे काम यानी कि अच्छे काम जो है, जैसे कि सबके, सबकी मदद करना, सबके साथ अच्छा आचरण करना, व्यवहार करना, और सच्चे काम यानी कि सच बोलना, कभी किसी के साथ झूठ नहीं करना, दगा नहीं करना। तो ऐसे सच्चे काम कर कर हम सारी धरती को महकाए, सारी धरती में अच्छी खुशबू फैलाकर उसे महकाए। तो बाल दोस्तों, मैंने जो स्वाध्याय में आपको प्रश्नोत्तर करवाए हैं वो सारे प्रश्नोत्तर आपको अपनी नोटबुक में होमवर्क में लिखने हैं। अस्तु।